बच्चों आज अम आपको बताएंगे किस चीज के बारे में क्या लिखा है दर्वे पौधों में जनन तो जनन का मतलब होता है नए पौधे की उत्पत्ती ठीक तो पौधों में जितने पौधे पाए जाते हैं उनमें जो जनन होता है दो प्रकार से होता है जो जो विडिया या नुकूलन, खंडन, भीजाई निर्मार और बघदी प्रजनन या कायच प्रवर्धन आप नुकूलन अप लोगों में ब्रेट देखी होगी यस मैं देखी हो इस ब्रेट बनाने के लिए उसमें इस्ट डाला जाता है इस्ट के इसमें मुकुल निकलते है जो डीरे दीरे इस से अलग हो जाती है तो एक नई ईस्ट बनाती है आसे ही एक शिंखला बनती जाती है तो मुकुल सिंखला बन जाती है ठीग तो इसको कहता है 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 नुकूलन अलेंगिक जनन फिक दूसरा है खंडन अलेंगिक जनन इसमें क्या होता है एक सेल्स में दो भाग में बढ़ जाती है यानि खंडन हो जाता है जैसे कि स्पाई रोगायरा यह क्या है एक सेवाल है तालाम में पानी देखे हो पानी में देखे ह तो खाई जो होती है नई शैल्स कैसे बनती है एक से बढ़ जाती है तो यह नया सवाल बन जाता है ठीक और क्या होता उसमें खंडन अलेंगिक जनन द्वाला एक सेवाल नए सवाल बनता है अब भी जारू निर्मार गारा थीक तो लोग घर चार चार देखो तो फफून लग जाता है तो उसी फफून का नाम क्या है राई जो पस जो फफून जम जाती है फिर वो हबाद्वारा किसी तरह हिलने से जो गोल समचन दिख रही है यह क्या होते है बीजारू यह गिर जाते है और नमी पाकर दूसरी फफून लेकिन इसमें क्या होता है कि नया पेड़ पत्ती पना और जड़ से बनता है जैसे अजूबा की पत्ती देखी हो है अजूबा की पत्ती से ही नया पेड़ उगाता है गुलात का कलम लगाते हुँ यह आलू लगाते हो तो जिससे कि क्या जाता है कि दया जाता है और तो इन vampateg Valentina शॉक्षल inकिल मृत कि 묵िद् drifting कů तिसमें कुल माधा जनकों की भाविडावी होती फूल में दो भाग हो इस तरीकेसर और फूंकेसर हैं ये जो बीच में है इस तरीकेसर है और ये बगल नहीं? इसके पूंकेसर है जानि कि नर और मादा भाग एक फूल में है इसलिए यह क्या हो जाएगा दोई लिंगी और एक लिंगी क्या होता है जिसमें एक फूल में एक ही भाग हो जैसे या तो इस तरी केसर होगा दूसरे फूल में पूंकेसर होगा तो वह क्या होंगे एक लिंगी होंगे छिए से पापीता मक्का लोकी में होते हैं अब में फूल चार हावाब कों से होते हैं ? पुल के ने है बाहख स्चार भाख बाहज में और ये जो इस्त्रीकेसर होगी तो यह जो चित्र बनाया है यह पूंकेसर का चित्र है थोड़ी फूली होती है इसको क्या कहते हैं इसमें छोटे-छोटे काल लगे होते हैं जिने हम परागड कहते हैं कैसे बातर सी कित्य बहुतकर है बरतीका अंडासा आं और जिस पर यह लगा हुआ उतर सोशपासन कहते हैं अब परागड क्षिह बरतीका weigh परतीकाग्ड कहिं को हम परागड कहते हैं ओग जी परागड दो प्र vendor contain किस्आए परागर क्या होता है जब एक ही फूल के परागर उसी फूल की बढ़ती कागर पे या उसी पेड़ के दूसरे फूल में परागर चले जाते हैं तो से स्व परागर कहते हैं और जब एक फूल के परागर किसी दूसरे पेड़ के फूल में जाते हैं तब उसको कहते हैं पर परा उनकेसर के पराखोष से पराकन उड़कर कहा गये बर्तिकागर पर तो यह देखिए बर्तिकागर पर आगया क्या है यह बीजान्ड कि जरी क्या बनता है बीजांड जिर्टी बिखसितोगर क्या बन जाएयगा बात में अन्दासा है और ये जो पराग कड़ है ये विक्षित हो के अन्दासा तक जाएगा और इस नर और मादा युगमत के मिलने से युगमनज का निर्मार होगा ये खोशी का है ठीड़नाया और ये देखिए हम ये फल मिलिये हैं क्या है अम्रूत का अंदरूत जिसको लोग खात अन्दासा है इसके अंदर बीज होंगे जो बीजांट से बने है ठीक पहले फूल हुआ फूल का अबसे इस भाग कहा है इधर पर हो ठीक समझे है सबको अब इसको आपनों लिखके समझेंगे अगली ग्लास में हम आपको प्रक्तिकल करके दिखाएंगे फूल के चार भाग झाल